Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon. सब नालायक कैसे हैं? क्या बात है, देखते देखते बेटा सुबह से एग्जीक्यूटिव के दो लेक्चर हो गए, कैसा लगा? चलो मुझे फटाफट मुझे पहले ईमानदारी से बताइए कैसा लग रहा है एग्जीक्यूटिव आपको? और एक्साइटेड, कुछ नया लग रहा है आपको? आपको ऐसा लग रहा है क्या कुछ नया सीखने को मिलेगा, कुछ एक अलग ही दुनिया है? Sir C S double T sir बहुत ही इजी दुनिया थी सर, कुछ उसमें था ही नहीं। बट सर एग्जीक्यूटिव में आके हमें ऐसा लग रहा है कि सर यार अभी लग रहा है कि हम CS कर रहे हैं सर, अभी लग रहा है हम CS कर रहे हैं सर। सर एक फील आ रहा है CS करने का, सर एक नया जोश आ रहा है, जुनून आ रहा है सर, जिम्मेदारी बढ़ रही है हमारे ऊपर। सर हमें लग रहा है कि सर अभी हमें थोड़ा सा रिस्पॉन्सिबल बनना पड़ेगा, थोड़ा सा हमें सीरियस होना पड़ेगा CS के बारे में। यस, क्या आपको फील आ रहा है? क्या आपको, क्या आप लोगों को CS का बेटा फील आ रहा है आप लोगों को? चलो जरा कमेंट तो देखते हैं क्या बोलते हैं बच्चे, पब्लिक क्या बोलती है। डर भी लग रहा है, कोई दिक्कत, डर तो लगेगा बेटा, मस्त मजा आ रहा है बहुत, क्या बात है, बहुत एक्साइटिंग है। यस यस यस, मैं बोलूँ क्या बेटा जी, बोलूँ क्या? Trust me, trust me, trust me, CS में CS का असली मजा स्टार्ट और एग्जीक्यूटिव से। CS double T was नाम में क्या था? Executive entrance test, that was entrance test. समझ में आ रहा है क्या? बस आपको CS में लेना है या फिर नहीं लेना है उसके लिए वो टेस्ट था। समझ में आ रहा है क्या? वहां पे एक्चुअल में आपका CS का इतना नॉलेज टेस्ट से नहीं होता है, बट एक्चुअल में बेटा CS का मेन नॉलेज टेस्ट होता है एग्जीक्यूटिव में। तो this is the real CS, okay. और जिसके लिए, जिस चीज के लिए बेटा हम लोग पता है क्या, जिस कोर्स के लिए हम इतने सालों से तड़प रहे थे बेटा, हमारा जो ये था बेटा, now this main journey has begun. और इस जर्नी का आज का तीसरा पड़ाव है। आज सुबह से दो लेक्चर हो चुके, एफएम के और सिक्योर लॉ के। थर्ड लेक्चर के लिए हम तैयार है। यस, सब्जेक्ट का नाम है corporate and management accounting. Again बच्चा लोग एमसीक्यू सब्जेक्ट है। यस, अगेन बच्चों एमसीक्यू प्लस प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है जो मैं पढ़ाऊंगा। My name is Raj Awate. Yes बेटा, अभी देखिए सुबह के लेक्चर में मैंने अपने बारे में और थोड़ा सा CS के बारे में आपको कैसे क्या क्या करना है वो सब मैंने बताया था, राइट ना। तो आज के लेक्चर में मैं फटाफट बेटा जी थोड़ा सा सिलेबस का इंट्रो दूंगा और सिलेबस का इंट्रो देके मैं फटाफट अभी यहाँ पे पढ़ाना स्टार्ट कर रहा हूं। चलेगा क्या? यस, क्योंकि अभी बेटा मुझे लगता है कि आप लोग थोड़ा सा पढ़ने के लिए बहुत ज्यादा एक्साइटेड होंगे। और यार CMA का सिलेबस भी वास्ट है, तो जितनी जल्दी बेटा हम पढ़ाई स्टार्ट करेंगे उतना अपना अच्छा रहेगा। यस यस यस, तो are you ready to study CMA? आप पढ़ने के लिए तैयार हो? डरने का नहीं मेरे भाई, डरने का डर के आगे जीत है बेटा। मुझे बताओ ये कोर्स बेटा मैं आपको हमेशा बोलता हूं, CS is not a difficult course, it is made for difficult people, it is made for tough people. It is not a tough course, it is made for tough people. And if you are tough, और आप में अगर लड़ने की क्षमता है बेटा, आप में अगर लड़ने की क्षमता है तो CS course is made for you people. तो ये आपके लिए बेटा बेटा। अरे यार दुनिया में <clears throat> याद रखिए बच्चों, दुनिया में इजी चीजों की वैल्यू नहीं होती, जो कुछ बेटा चैलेंजिंग है ना उसी की वैल्यू होती है। और तभी CS बनने के बाद में इतना पैसा मिलेगा, इतनी शोहरत बेटा मिलेगी अपने को। यस <clears throat> चलो बच्चा चलो, तो फटाफट एक बार हम लोग सब्जेक्ट का इंट्रो लेते हैं। ओके, हम क्या पढ़ने वाले हैं, राइट ना। अभी मेरे बारे में सब बातें मैं कुछ नहीं बताऊंगा क्योंकि मैंने सुबह मैंने बताया था, राइट। अपना सब्जेक्ट है corporate and management accounting. Yes, इसमें दो पार्ट है। फर्स्ट पार्ट है corporate accounting और सेकंड पार्ट है management accounting. बच्चों एक नोटिस क्या होगा, एक नोटिस क्या होगा, आपने सुबह एफएमएसएम का इंट्रोडक्शन देखा, सिक्योर लॉ का देखा, अभी CMA देख रहे हो। आप एक नोटिस करना, एग्जीक्यूटिव में हर सब्जेक्ट में सेक्शन किए, पार्ट ए पार्ट बी, कुछ जगह पे पार्ट ए है, पार्ट बी है और पार्ट सी। बहुत अच्छा स्ट्रक्चर है। Trust me, trust me, trust me. कुछ कंसेप्ट के हिसाब से बेटा सॉर्टिंग किया गया, और सेकंड बेटा सॉर्टिंग जो बच्चों के लिए बेटा बेनिफिशियल है, दैट इज एग्जाम पे पॉइंट ऑफ से, स्कोरिंग पॉइंट ऑफ से। पहले हुआ क्या रहा था, बात समझना बेटा, पहले हुआ क्या रहा था, ओल्ड सिलेबस में जब होता था कॉस्टिंग जो 100 मार्क होता था, जब कंपनी अकाउंट होता था 100 मार्क के लिए, वहां पे क्या था, किसी भी चैप्टर पे कितने भी क्वेश्चन आ सकते थे, आप बिलीव नहीं करोगे, बिलीव नहीं करोगे। एक ऐसी एग्जाम थी, एक ऐसी एग्जाम थी जब कॉस्टिंग में मार्जिनल कॉस्टिंग इस एक चैप्टर के ऊपर 29 क्वेश्चन आए थे। किसको बोलते 29 क्वेश्चन?
मतलब बाकी चैप्टर की मेहनत बेकार गई ना बेटा, यस और नो? मतलब जिसने मार्जिनल कॉस्टिंग किया उसकी लॉटरी लग गई, जिसने नहीं किया ना भाई वाट खत्म ही, एक चैप्टर नहीं किया, अरे 29 मार्क किसको बोलते हैं यार, समझा क्या? बट ट्रस्ट मी, ये जो आपका न्यू सिलेबस है ना, बहुत अच्छे से डिजाइन किया। यहाँ पे बेटा जी आपके स्ट्रॉन्ग एरियाज, आपके वीक एरियाज बराबर के हिसाब किया जाएगा। <clears throat> मान लो, मान लो बेटा जी, मान लो अगर कोई बेटा आपका स्ट्रॉन्ग एरिया, मान लो CA में दो सेक्शन है, Corporate अकाउंटिंग और मैन अकाउंटिंग। मान लीजिए पार्ट बी आपका बहुत स्ट्रॉन्ग है, पार्ट बी एकदम तोड़ दो यार, तोड़ दो, 40 में से 35 प्लस लेके आओ, और Part A आपका वीक है, 60 में से 30 तो लेके आएंगे, यस और नो? एक में 35, एक में 30, 60 प्लस यही पे हो गया आपका। मान लो Part A आपका बहुत स्ट्रांग है, Part A आपका बहुत स्ट्रांग है, Part A में 60 में से आप 45 प्लस लेके आओ, और पार्ट बी वीक है, 40 में से 20 लेकर तो भी स्कोर बनेगा बेटा जी। तो यहाँ पे बराबर का मौका मिलेगा आपको स्कोर करने का। यस ओके, अब समझ के इसमें है क्या। Part A is a corporate accounting, तो जिसे एक्चुअल में अकाउंट्स बोलते, कंपनी का अकाउंट बोलते, that is the corporate accounting जो Part A है। सर कंपनी अकाउंट में क्या होता है? अरे भाई साहब, अगर जब किसी भी कंपनी के, जब आप किसी भी कंपनी के जब आप CS बन जाओगे, फिर company secretary, राइट ना, आपको ये नहीं बोलेंगे जर्नल एंट्री पास करो, लेजर बनाओ, समझा क्या? आपको क्या बोलेंगे, अरे भाई साहब इस कंपनी को अपने शेयर इश्यू करने, कंपनी को अपने शेयर बायबैक करने, कंपनी के अपने डिबेंचर का रिडम्पशन करना। और सर क्या डेंजर डेंजर नाम ले रहे हो, टेंशन मत लो, अगले 4 महीने सब मैं बताऊंगा बेटा जी आपको। कंपनी को अपने डिबेंचर का रिडम्पशन करना है, अगर किसी कंपनी को अपने शेयर अगर इश्यू करवाने, उसके लिए अंडरराइटर अपॉइंट करना है, समझ में आ रहा है क्या? अगर कंपनी को अपने बैलेंस शीट बनाने as per revise format balance sheet बनानी है, कुछ Corporate डिसीजन लेने इन्वेस्टमेंट करने के लिए, कुछ बड़े-बड़े कंपनी का वैल्यूएशन करना है, किसी कंपनी को टेक ओवर करना है, समझ आ रहा है बेटा जी, टेक ओवर करना है, तो उन सबके लिए जो भी आपको नॉलेज लगता है ये सारा मिलेगा Corporate अकाउंटिंग में। तो this is just not accounting, it is your corporate accounting. Corporate world में, Corporate वर्ल्ड में बड़े-बड़े कंपनी में काम करने के लिए जो अकाउंटिंग का ज्ञान होना चाहिए, that is your corporate accounting. ये सब मैं क्यों बता रहा हूं? बिकॉज अभी जो लेक्चर देख रहे हैं इसमें से कुछ बच्चे बेटा जी, some student might be from commerce background and some students might be from non commerce background. मुझे ईमानदारी से बताइए, मुझे ईमानदारी से बताइए, आप में से कितने बच्चे, बेटा मुझे बताइए, आप में से कितने बच्चे यहाँ पे कॉम-, नॉन कॉमर्स से, मुझे बताइए आप में से कितने बच्चे नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड से हैं?
Okay okay okay, Harshu, Harshika, yes, Purushottam, Sakshi, Isha, Sonali, Vaishnavi, Sanket, yes yes बेटा, मेनी स्टूडेंट, कोई दिक्कत नहीं बेटा जी। मैं सब क्यों बता रहा हूं, मेरा बेटा इंटेंशन ये नहीं था कि नॉन कॉमर्स वाले कौन पहचानना, मुझे जानना था ये छोड़ के बाकी सब कॉमर्स वाले। तो जितने बच्चे कॉमर्स वाले उनको मुझे मैसेज देना था बेटा जी, अगर आपने इलेवन ट्वेल्थ में अकाउंट पढ़ा भी होगा तो भी वो अकाउंट और ये अकाउंट में जमीन आसमान का फर्क है। तो बेटा जी अभी तक आपने जो भी अकाउंट आपने पढ़ा था सब दिमाग से निकाल दो, because that was your financial accounting and this is your corporate accounting. तो मैं सब क्यों बता रहा हूं, जो कॉमर्स वाले बच्चे उन्हें जो पहले पढ़ा था सब दिमाग से निकाल देना है, और जो बच्चे नॉन कॉमर्स वाले उनको डरने की जरूरत नहीं है। हाँ कि नहीं बेटा? आप मुझे बताओ, कॉमर्स वाला बच्चा और नॉन कॉमर्स दोनों एक लेवल पे आ गया, कुछ फर्क नहीं पड़ता बेटा। आप कॉमर्स के हो या नॉन कॉमर्स को, फर्क नहीं पड़ता है, आप सभी बच्चे यहाँ पे एक लेवल पे आ चुके हैं। ओके, तो दोनों को भी डरने की जरूरत नहीं है, एकदम अच्छे से हम लोग बेसिक से करेंगे। सेकंड पार्ट है management accounting. Second part is management accounting, जो बेसिकली जहां पे कॉस्टिंग का सेक्शन है, कॉस्टिंग, कॉस्ट। ओके, पुराने सिलेबस में एक सब्जेक्ट हुआ करता था कॉस्ट अकाउंटिंग, उसी को इंस्टीट्यूट ने पार्ट बी में डाल दिया। तो part B is basically costing, जहां पे थोड़ा सा लॉजिकल पार्ट आपको पढ़ने को मिलेगा आपको। ओके, ये बेसिक बेटा अपने सिलेबस का स्ट्रक्चर है। अगर मैं थोड़ा सा चैप्टर की बात करूंगा बच्चों, अपने CMA के सिलेबस में, CMA के सिलेबस में लगभग 22 चैप्टर, कितने सर? 22 चैप्टर से पार्ट ए में है 12 चैप्टर्स और पार्ट बी में है 10 चैप्टर्स। अगर मैं थोड़ा सा ये पार्ट ए और पार्ट बी को और ब्रेक करूंगा मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से, from teachers point of view से, इसको मैं अगेन दो पार्ट ब्रेक करना चाहूंगा। पार्ट ए में अगेन दो पार्ट है। पार्ट ए में चैप्टर 1 से लेकर चैप्टर 5, चैप्टर 1 से लेकर चैप्टर 5, इसमें ऐसे चैप्टर है जो बेसिकली जहां पे आपको जर्नल एंट्री, लेजर, राइट, और कुछ बेटा कैलकुलेशन, मतलब जो बेसिकली हमारे एंट्री बेस्ड चैप्टर है, जो बेसिकली हमारे एंट्री बेस्ड चैप्टर्स हैं।
चैप्टर 6 से लेकर चैप्टर 12 में जो चैप्टर से they are basically regarding financial statement, मतलब किसी भी कंपनी को ईयर के एंड में जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने पड़ते उसका प्रेजेंटेशन करते वक्त कैसे करना चाहिए, क्या फॉर्मेट फॉलो करना चाहिए, क्या-क्या प्रिंसिपल फॉलो करने चाहिए, इन सबका आपको नॉलेज आपको मिलेगा चैप्टर 6 से लेकर चैप्टर 12। तो चैप्टर 1 टू 5 ये कंपनी के डे टू डे रूटीन में आएंगे, कंपनी के डे टू डे लाइफ में काम करते हो अगर कुछ आपको अकाउंटिंग करना है, कुछ एंट्रीज पास करना है, चैप्टर 1 टू 5 में आएंगे। ईयर के एंड में अगर आपको स्टेटमेंट बनाना है, ओके बेटा जी, उसके लिए आपको जो स्टेटमेंट बनाना पड़ेगा, जो फाइनल अकाउंटिंग करना पड़ेगा, वो चैप्टर 6 टू 12 में उसको नॉलेज दिया गया। यस। उसके बाद में चैप्टर 13 टू 22 में आपका जो पार्ट बी है, जो management accounting है, इसके भी अगेन दो पोर्शन है। चैप्टर 13 से लेकर चैप्टर नंबर 18, 13 टू 18 ये अगेन आपका कॉस्टिंग का सेक्शन है। कॉस्ट कैलकुलेशन, कॉस्टिंग में कुछ डिसीजन मेकिंग, कॉस्टिंग में कुछ डिसीजन मेकिंग, यस ओके, इन सबके बारे में हम डिस्कशन करेंगे पार्ट चैप्टर 13 टू चैप्टर 18 में। और लास्ट में चैप्टर 19 से लेकर चैप्टर 22 ये बेसिकली बात करता है वैल्यूएशन। किसके बारे में बात करता है बेटा जी? वैल्यूएशन की। ओके, मतलब अगर आपकी कंपनी को कोई दूसरी कंपनी को एक्वायर करना है, यस, अगर आपकी कंपनी को कोई और कंपनी एक्वायर करना चाहती है, अगर दो बिजनेस को मर्ज करना है, ओके बेटा जी, अगर आप किसी कंपनी के शेयर खरीदने उसके लिए वैल्यूएशन कैसे करते? अरे बेटा जी मुझे बताइए, बेटा मुझे बताओ, अभी कुछ देर पहले आपने सिक्योरिटी लॉ पढ़ा, यस और नो? शुभम सर ने बताया बेटा जी आपको शेयर मार्केट क्या होता है, राइट ना, शेयर के प्राइस ऊपर नीचे कैसे होते हैं, यस और नो बेटा जी। लेकिन भी याद समझना बेटा जी, शेयर मार्केट में जो शेयर के प्राइस जो ऊपर नीचे होते, they are based on market demand and supply condition, yes और नो। पर उन शेयर के प्राइस का अगर आपको बुक्स में बात समझना, शेयर मार्केट में जो प्राइस होते that is your market value, क्या होते बेटा जी? Market value. बट कंपनी अपने बुक्स में जब शेयर की कीमत लिखते उसे बोलते बुक वैल्यू। तो किसी भी कंपनी के बुक वैल्यू, बात समझना, एज ए company secretary जब आप बेटा कंपनी में बैठोगे, जब बेटा कंपनी बैठोगे, देखो बात समझना बेटा जी, दो एस्पेक्ट होते हैं। मार्केट हमें कैसे देख रहा है, मार्केट हमें कैसे देख रहा है वो बताता था हमें शेयर मार्केट, ऐसा नो। बट हम कंपनी को कैसे देख रहे, फाइनेंशियल, कंपनी का फाइनेंस कितना स्ट्रांग है, कंपनी के इंटरनल लोग कंपनी कैसे देख रहे, ये आपको देखना है, आपको वैल्यूएशन में देखना बेटा जी। आपके कंपनी का वर्थ क्या है, आपके कंपनी के बच्चों वैल्यूएशन क्या है, ये आपको पता चलेगा बेटा जी, आपको पता चलेगा, आपको कहां से वैल्यूएशन पता चलेगा। तो बहुत ही ब्यूटीफुली डिजाइन सिलेबस है। Trust me, trust me, trust me, आपको इतना जबरदस्त नॉलेज मिलेगा और ये बातें बेटा अभी तक कभी पढ़ी भी नहीं होंगी, इतना अलग से नॉलेज मिलेगा। यस, तो क्या आप ये पूरा सिलेबस पढ़ने के लिए तैयार हो क्या? बोलो भाई साहब, क्या ये पूरा का पूरा सिलेबस आप पढ़ने के लिए तैयार हो क्या? बोलो यस और नो। और नालायक पहले मुझे बताओ, भूख तो नहीं लगी ना? यस, मुझे बताओ कुछ खाया कि नहीं खाया सुबह से? कुछ ब्रेकफास्ट वगैरह किया कि नहीं किया? सुबह से दो, दो लेक्चर हो चुके हैं, बहुत पढ़ाई कर चुके हैं, बहुत पढ़ाई कर चुके हैं। यस यस, ब्रेकफास्ट वगैरह किया है? और नालायक अगर किसी ने अभी कुछ खाया भी नहीं होगा, वैसे घर में बैठे होंगे मस्त आराम से, पता है क्या खाने को लेने का, मस्त खाते का लेक्चर देखने का। यस, बस लेक्चर में रिस्पॉन्सिव रहो बच्चे, रिस्पॉन्सिव बच्चे रहो, मजा आएगा, बहुत मजा आएगा बेटा जी आपको। यस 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 यस, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं यार, अभी खा लो, अभी खा लो, अभी खा लो। क्या बात है, सिर्फ पढ़ने का भूख है। अरे बहुत डायलॉग मारे तुम लोग, बहुत डायलॉग मारे नालायक, बहुत डायलॉग मारे तुम लोग, फुल एकदम एक्साइटेड। चलिए ओके, तो बेटा जी देखिए सर आज क्या पढ़ाओगे, सर आप क्या पढ़ाओगे आज? ओके सर इंट्रो अगर बहुत हो गया सर, सिलेबस समझ के लिया सर, सब कुछ हमको पता है सर। ओके आ, बस एक दो मिनट बेटा और एक बताना रहेगा, दो मिनट और बताना रहेगा। आ, बेटा जी देखो, अभी आपको जब पढ़ाई करोगे तो मेरे तरफ से बेटा CMA का सपोर्ट क्या मिलेगा, CMA का सपोर्ट क्या मिलेगा? यस, जब बेटा हम CMA पढ़ना शुरू करेंगे बेटा जी आपको CMA का जो बुक्स मिलेंगे बेटा, CMA के आपको टोटल चार बुक्स मिलेंगे। कितने बुक्स मिलेंगे? चार बुक्स मिलेंगे, वॉल्यूम वन और वॉल्यूम टू। अपना जो पूरा का पूरा सिलेबस है उसको मैंने दो वॉल्यूम में डिवाइड किया। वॉल्यूम वन में हमारा होगा सेक्शन ए होगा, वॉल्यूम टू में हमारा होगा सेक्शन बी। सिलेबस का सेक्शन ए वॉल्यूम वन में, सिलेबस का सेक्शन बी वॉल्यूम टू में। उसके बाद में, उसके बाद बाद में एग्जाम के टाइम पे लास्ट में शॉर्ट revision करने के लिए, शॉर्ट revision करने के लिए एक मैंने CMA का एक हैंडबुक बनाया बेटा जी, एक हैंडबुक बनाया, वो आपको हैंडबुक मिलेगा जिसका नाम है CMA हैंडबुक। एग्जाम के टाइम पे बस एक दिन पहले बस उतना पढ़ना है, लास्ट मोमेंट पे आप सारे बुक्स पढ़ नहीं सकते, बस इतना शॉर्ट में पढ़ना आपको। और लास्ट में रहेगा एमसीक्यू तड़का। एमसीक्यू तड़का में अब तक के एग्जाम में, अब तक के एग्जाम में जो क्वेश्चन आते पास एग्जाम क्वेश्चन का एक बुक मिलेगा जिससे आपको आइडिया आ जाएगा कि इंस्टीट्यूट आपके पास से किस तरीके के क्वेश्चन एक्सपेक्ट करती है। ये सारे मिले एमसीक्यू तड़का मिलेंगे। यस, तो दो मेन बुक, one is CMA का हैंडबुक एंड वन इज एमसीक्यू तड़का। ये चार प्रिंटेड बुक्स मिलेंगे from my side for your CMA syllabus. Okay, चलिए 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 चलिए, अब हम पढ़ने के लिए तैयार हैं। यस, चलो सबसे पहले बेटा जी हम लोग कुछ बेसिक कंसेप्ट क्लियर करके लेते हैं। अब सुनो बच्चों, आपके सिलेबस में मैंने पहले बताया था दो सेक्शन थे, पार्ट बी और पार्ट ए। नालायक, आज से हम लोग शुरू कर रहे हैं आपके सिलेबस का पार्ट ए। पार्ट ए मतलब जो प्योरली अकाउंटिंग वाला पार्ट है। पार्ट ए मतलब जो प्योरली अकाउंटिंग वाला पार्ट है, उस पार्ट ए की शुरुआत करने जा रहे हैं। आप कॉमर्स बैकग्राउंड के हो, सॉरी ये क्या हो रहा है, hello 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 hello, आवाज आ रही है? आवाज आ रही है बच्चों? आवाज आ रही है? आवाज आ रही है? यस, ओके। तो बच्चों देखिए मैं आपको बता रहा था, आप बेटा भले कॉमर्स बैकग्राउंड से हो या नॉन कॉमर्स से, बिल्कुल फर्क नहीं बेटा जी पड़ेगा बेटा जी, हम पूरा पूरा एकदम बेसिक से पढ़ने वाले हैं। चलो बेटा जी, तो हम अकाउंट की शुरुआत करते हैं। अकाउंट की शुरुआत करते हैं बेटा। अगर मैं अकाउंट की शुरुआत करूंगा तो अकाउंट की शुरुआत में कोई भी अकाउंट हो या कोई भी बिजनेस हो, कोई भी अकाउंट हो या बेटा कोई बेटा बिजनेस हो, हर बेटा बिजनेस के शुरुआत में हर बेटा बिजनेस के लिए एक सबसे बेटा एक जरूरी शब्द समझ के लेना पड़ता है, दैट इज कैपिटल। किसी भी बिजनेस के लिए सबसे जरूरी कंसेप्ट होता है कैपिटल। चलो मुझे बताइए, क्या आप लोगों ने कभी कैपिटल शब्द सुना है क्या? चलो फटाफट सब बच्चे मुझे कमेंट करके बताएंगे व्हाट इज कैपिटल। फिर आपके कमेंट का वेट करो, फटाफट बताइए व्हाट इज कैपिटल। नहीं नहीं बेटा, अभी कुछ लिखने के नहीं बेटा जी, अभी कुछ लिखने का नहीं है। ओके, बस आराम से आपको देखने का है। नोटबुक पेन किसी भी टाइप की जरूरत नहीं है। जब लिखवाना होगा तब मैं बता दूंगा, जब लिखवाना बता दूंगा बेटा जी, अभी कुछ जरूरत नहीं है। आज मैं कुछ लिखवाऊंगा नहीं, आज मैं सिर्फ कंसेप्ट बताऊंगा, सारी बातें बताऊंगा। बोलो what is capital, what is capital? Yes yes yes, Yashda बोल रही है money invested in the business. Muskan बोल रही है amount invested in the business. Okay, तो बच्चे बोल रहे कि सर जी कैपिटल का मतलब क्या है? Money invested in the business. Sir ji capital का मतलब क्या है? Money invested in the business.
यार मेरे को एक कंफ्यूजन है, मुझे कंफ्यूजन है। Can I say that capital is nothing but the investment? आपने क्या बोला? कैपिटल का मतलब क्या है? Money invested in the business. तो can I say that capital is nothing but the investment? क्या कैपिटल का मतलब इन्वेस्टमेंट होता है क्या? यस और नो? बोलो भाई साहब, क्या कैपिटल और investment are they same, similar term, are they same? Yes, okay. बच्चे बोल रहे कि यस सर जी, कैपिटल का मतलब क्या होता है? इन्वेस्टमेंट। एकदम गलत है, एकदम गलत है, एकदम गलत है, नहीं होता बेटा। कैपिटल अलग चीज है और इन्वेस्टमेंट अलग चीज है। अकाउंटिंग के जब बात करेंगे, अकाउंटिंग के लिए कैपिटल अलग है और इन्वेस्टमेंट अलग है। सर ऐसे कैसे बोल रहे हैं सर? सर कैपिटल का मतलब ही क्या होता है? Money invested in the business. Sir capital मतलब सर इन्वेस्टमेंट हुआ। अब प्लीज समझना, हम थोड़ा सा भी डेप्थ में जाके पढ़ाई करेंगे, ओके? बहुत मजा आएगा बेटा, बहुत मजा आएगा बेटा आपको, एकदम बहुत मजा आएगा। अब सुनना बेटा, मुझे बताओ बेटा, मुझे बताओ, चलो छोटा एग्जाम्पल लेते हैं, रिलायंस इंडस्ट्री। चलो मेरे काम है टाटा की बात करते हैं बेटा। बेटा मुझे बताओ, टाटा ग्रुप, यस बच्चों देखिए, रतन टाटा, ऐसे बेटा मान लेते बेटा जी, टाटा बेटा ग्रुप के, टाटा बेटा ग्रुप के ओनर है रतन टाटा। एक्चुअली बेटा बड़े मेनी ओनर्स, राइट ना, ओके, बट मेन बेटा रतन टाटा जी है, राइट ना। टाटा बेटा ग्रुप के बेटा मेन बेटा ओनर को रतन टाटा है। रतन टाटा ने, रतन टाटा ने एक विजन के साथ टाटा ग्रुप स्टार्ट किया। स्टार्ट मतलब वो चला रहे बेटा जी, राइट ना। रतन टाटा जी, ओके, एक विजन के साथ टाटा ग्रुप चला रहे, ओके। मुझे बताओ, रतन टाटा जी, रतन टाटा जी जब टाटा ग्रुप चला रहे तो ये टाटा ग्रुप चलाने के लिए उन्हें कुछ पैसा डालना पड़ेगा। यस सर जी। मान लो रतन टाटा जी ने अपने जेब से, अपने जेब से 100 करोड़ इन्वेस्ट किए। कितने इन्वेस्ट किए? 100 करोड़ इन्वेस्ट किए। अपनी समझना, मुझे बताओ पैसा इन्वेस्ट किसने किया? रतन टाटा जी ने इन्वेस्ट किया। कहां पे इन्वेस्ट किया? टाटा ग्रुप इन्वेस्ट किया। अब देखो अकाउंट्स क्या बोलता है, अकाउंट्स क्या बोलता है, प्लीज समझना। अकाउंट में कंसेप्ट है एंटिटी। कौन है बेटा जी? एंटिटी। बेटा मुझे बताओ, अब यहां पे रतन टाटा, रतन टाटा और टाटा ग्रुप में से एंटिटी कौन है? Who is the entity from account to point of view? बताओ नालायक, कौन है एंटिटी? कौन है? रतन टाटा एंटिटी है <clears throat> या टाटा ग्रुप एंटिटी? कौन बताएगा मेरे को विच इज द एंटिटी में से एंटिटी कौन है बताइए।
Yes yes yes, Tata group is the entity. बच्चे समझना, एंटिटी मतलब जो बिजनेस कर रहा है, जो बिजनेस कर रहा है वो एंटिटी नहीं है, वो जो बिजनेस कर रहा है वो एंटिटी है। मान लो, मान लो, मान लो, मान लीजिए आपका एक किराना माल का दुकान है, आपका बेटा किराना माल का दुकान है, राइट ना? ओके, चिंटू पिंटू किराना शॉप आपका दुकान है बेटा जी, ऐसा नो बेटा, आप एंटिटी नहीं हो, आप जो किराना शॉप चला रहे हो वो एंटिटी है, यस और नो? मान लीजिए बेटा, मान लीजिए आपके घर के बाजू में एक हॉस्पिटल है, एक छोटा सा मतलब पता है क्या हॉस्पिटल है, ओके, वहां पे डॉक्टर आते हैं, डॉक्टर साहब एंटिटी नहीं है, डॉक्टर साहब जो हॉस्पिटल चला रहे वो एंटिटी है, यस और नो? आपके बाजू में एक मॉल है, वो मॉल एंटिटी है, मॉल जो चला रहा है वो एंटिटी नहीं। बात समझ आ रही है बेटा जी? जो बिजनेस कर रहे वो क्या है? एंटिटी। जो बिजनेस कर रहे वो एंटिटी। अरे आपके घर के बाजू में एक पानीपुरी वाला है, वो पानीपुरी बेचता है, अरे पानीपुरी वाला वो एंटिटी नहीं है, वो पानीपुरी का जो बिजनेस कर रहा है, उसे जो गाड़ा लगा है, जो ठेला लगा है, उसका क्या एंटिटी। तो जो बिजनेस हम कर रहे हैं वो क्या एंटिटी। तो बच्चों समझना, तो Tata group is the entity और एंटिटी को जो चला रहा है that is called as owner. Entity को चला रहा है ओनर। समझ में आ रहा है? ओके, एकदम क्लियर है बेटा जी। जो बिजनेस कर रहे हैं वो कौन है? एंटिटी। और जो बिजनेस चला रहा है वो कौन है? होता है ओनर। ओके, अब मुझे बताइए, अब मुझे बताइए, ओनर ने बिजनेस में 100 करोड़ इन्वेस्ट किए, यस, आपको क्या लगता है बेटा? मुझे बताइए, बेटा मुझे बताइए, आपको क्या लगता है ईयर के एंड में, बेटा मुझे बताइए आपको क्या लगता है ईयर के एंड में, ईयर के एंड में बैलेंस शीट कौन बनाता होगा? टाटा ग्रुप बैलेंस शीट बनाता होगा या रतन टाटा? मतलब मुझे बताओ, टाटा, मेरे कहने का मतलब क्या है, टाटा ग्रुप की बैलेंस शीट और रतन टाटा की बैलेंस शीट, दोनों की बैलेंस शीट एक ही होते होंगे या अलग-अलग होते होंगे? टाटा ग्रुप, बेटा आज बहुत बेटा बेसिक में बताने वाला हूं बेटा, बहुत बेसिक बताने वाला बेटा जी, कि बेटा ये सबसे मेन जरूरी बेटा, आपने बेसिक समझना जरूरी बेटा जी, बेसिक से समझिए, एकदम आराम से समझ लीजिए। बेटा मुझे बताइए, टाटा ग्रुप और रतन टाटा में से बेटा मुझे बताइए बैलेंस शीट कौन बनाता होगा, टाटा ग्रुप या रतन टाटा? ना ना ना, नालायक, बैलेंस शीट दोनों बनाते हैं, बात समझना।
जो नॉन कॉमर्स वाले बच्चे जिनको बैलेंस शीट क्या होता है नहीं पता है, टेंशन मत लो बेटा जी, धीरे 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 हर चीज आपको समझ में आ जाएगी, हर चीज आपको समझ में आ जाएगी। तो बात समझना मैं जो बताना चाहता हूं, टाटा ग्रुप एक एंटिटी है, ईयर के एंड में टाटा ग्रुप भी बनाएगा बैलेंस शीट, यस। उसके बाद में रतन टाटा ये ओनर है, वो अपनी खुद की बनाएंगे बैलेंस शीट। अब बात समझना, अब बात समझना, रतन टाटा, रतन टाटा जब बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट करेंगे, रतन टाटा जब टाटा ग्रुप में जब 100 करोड़ इन्वेस्ट करेंगे तो रतन टाटा बोलेंगे मैंने पैसा इन्वेस्ट किया है, तो रतन टाटा जी के लिए वो क्या होगा? इन्वेस्टमेंट होगा। वो क्या होगा? इन्वेस्टमेंट होगा। उन्होंने पैसा कहां पे इन्वेस्ट किया है? बिजनेस में। और बिजनेस एंटिटी क्या बोलेगा? अरे हमारे पास जो पैसा इन्वेस्ट है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? कैपिटल। तो बिजनेस में जो पैसा इन्वेस्ट किया है वो कौन है? कैपिटल। वही 100 करोड़ है, वही 100 करोड़ है, देखने का नजरिया अलग है। रतन टाटा जी उसको क्या बोलेंगे? इन्वेस्टमेंट बोल के देखेंगे। उसे क्या बोलेंगे? ये मैंने पैसा इन्वेस्ट किया है। और भाई साहब टाटा ग्रुप जो एंटिटी वो बोलेंगे ये हमारा कैपिटल है। अरे हमारे मालिक ने हमारे पास 100 करोड़ दिए तो ये हमारे लिए कैपिटल है। तो बात समझना, capital is a term from the entity point of view and investment is a term from the owner's point of view. समझ में आ रहा है क्या? कुछ लोगों से क्या फर्क पड़ता है सर? सर खाना सर ऐसे खाओ या ऐसे खाओ पेट में जा रहा है सर। सर ओनर ने पैसा इन्वेस्ट किया बोलो या बिजनेस से पैसा आया, सर दोनों तो वही है ना सर, पैसा तो वही है। तो सर इस हिसाब से सर कैपिटल इन्वेस्टमेंट सेम ही हो गए ना ना ना। आप समझना, मैं आपको और एक एंगल बता रहा हूं, और एक एंगल बता रहा हूं। चलो एक काम करते हैं, उस एंगल पे थोड़ा दो मिनट के बाद आते हैं, दो मिनट के बाद बेटा उस एंगल पे आते हैं। ओके बेटा मुझे बताओ, बेटा मुझे बताओ, चलो पहले मुझे बताइए बिजनेस और बेटा ओनर्स की बात करेंगे, राइट? बिजनेस ओनर की बात करेंगे। जो पैसा इन्वेस्ट करता ओनर है, यस, टाटा ग्रुप के लिए बेटा रतन टाटा जी ओनर है या फिर उनके जो शेयर होल्डर है they might be investor, yes और ना बेटा जी। अब मुझे बताओ, मान लो, मान लो टाटा ग्रुप ने 100 करोड़ से बिजनेस करना शुरू किया, टाटा ग्रुप को और 200 करोड़ चाहिए, टाटा ग्रुप को और 200 करोड़ चाहिए। ओके, टाटा ग्रुप ने क्या किया, रतन टाटा जी को फोन किया, बोल रतन टाटा जी हमको और 200 करोड़ चाहिए, चुपचाप 200 करोड़ लाके दो, आपने बिजनेस शुरू किया है, आपने बिजनेस शुरू किया है, आप भी अभी चलाओ, हमको नहीं पता पैसा कम पड़ रहा है, आप 200 करोड़ लाके दो। बोलते नहीं, वो बोलते नहीं लाके दूंगा, मेरे पैसा है ही नहीं मेरे पास।
टाटा जी बोलते मेरे पास पैसा है ही नहीं, तुम तुम्हारा देखो, तुम तुम्हारा बिजनेस जैसे करना बिजनेस करो, मेरे पास और पैसा नहीं है, मेरे पास सौ करोड़ थे, मैंने डाले बिजनेस में, अरे नालायक तुम कुछ तो कुछ खुद का करो। अब टाटा ग्रुप परेशान है, टाटा ग्रुप परेशान है, टाटा ग्रुप सोच रहा भी क्या करे, अब अपना जो मालिक है, अपना ओनर है, और पैसा देने को तैयार नहीं, अब हम क्या करें। तो टाटा ग्रुप क्या करेगा, वो जाएंगे बैंक के पास, वो जाएंगे बैंक के पास और एक बैंक के पास जाएंगे और बैंक को बोलेंगे बैंक बैंक बैंक। वो जाएंगे सपोज आईसीआईसीआई बैंक के पास जाते और उस बैंक को बोलते हैं बैंक हमें प्लीज दो सौ करोड़ रुपए दीजिए, हमें क्या दीजिए दो सौ करोड़ रुपए दीजिए। बात समझना, हमें क्या दीजिए दो सौ करोड़ हमको दीजिए। बैंक बोलते ठीक है, बैंक बोलते ठीक है, हम आपको दो सौ करोड़ दे देंगे, हम आपको दो सौ करोड़ दे देंगे। बैंक का मैनेजर खुश होता है, बैंक का मैनेजर बहुत खुश होता है, बोलता है यार अपन ने टाटा ग्रुप को दो सौ करोड़ दिए, अपन टाटा ग्रुप में दो सौ करोड़ इन्वेस्ट करने वाले हैं, अब अपन टाटा ग्रुप के मालिक बन जाएंगे, टाटा ग्रुप के ओनर बन जाएंगे और टाटा ग्रुप में अपना पैसा भी लिखा जाएगा कैपिटल के नाम से। मैनेजर आईसीआईसीआई बैंक अपने बुक्स में क्या बोलेगी, हमने टाटा ग्रुप में दो सौ करोड़ इन्वेस्ट किए, तो आईसीआईसीआई बैंक के लिए वो इन्वेस्टमेंट है। और आईसीआईसीआई बैंक ये अपेक्षा कर रहा है कि टाटा ग्रुप ने क्या लिखना चाहिए कि आईसीआईसीआई बैंक से तरफ से दो सौ करोड़ का कैपिटल आया। अब मेरा सवाल यह है, क्या ना इसे टाटा ग्रुप में दो सौ करोड़ का कैपिटल आया? बोलो बच्चों, is it capital, is it capital? ना ना ना। अब बात समझना, अब इसे कैपिटल नहीं बोलेंगे। अब टाटा ग्रुप क्या बोलेगा क्या, हमने बैंक से दो सौ करोड़ का लोन लिया है, तो टाटा ग्रुप इसे क्या बोलेगा, बोरोइंग बोलेगा। इसका मतलब अगर मैं एक तराजू में इन्वेस्टमेंट लिखता हूं और दूसरे तराजू में मुझे दो बातें लिखनी पड़ेगी, कैपिटल और बोरोइंग, कैपिटल और बोरोइंग। आप समझ पा रहे हैं मैं क्या बोलना चाहता हूं बेटा जी?
बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट कर रहे, बात समझना, जो पैसा लगा रहा है उनके तो इन्वेस्टमेंट है, पर जो पैसा लगा रहा है बिजनेस उसे दो नाम देगा, एक तो उसे कैपिटल नाम देगा या बोरोइंग नाम देगा। अगर वो पैसा बिजनेस में ओनर से आ रहा है, अगर वो पैसा बिजनेस में ओनर के पास से आ रहा है तो बिजनेस उसे क्या बोलेगा? कैपिटल बोलेगा। क्या बोलेगा? कैपिटल। और वो पैसा ओनर के पास से नहीं आ रहा है, वो पैसा अगर बाहर वालों से आ रहा है तो उसे क्या बोलेंगे? बोरोइंग बोलेंगे, लोन बोलेंगे। सर ऐसा क्यों सर? सर ये भेदभाव क्यों सर? सर ये भेदभाव क्यों सर? एक को बोला आपने कैपिटल, एक को बोला बोरोइंग। स्पेशली जो बच्चे नॉन कॉमर्स वाले वो कंफ्यूज होंगे, सर क्या फर्क है सर कैपिटल और बोरोइंग में क्या फर्क है? चलो फटाफट एक काम करेंगे, जितने बच्चे कॉमर्स वाले मुझे कमेंट करके बताएंगे what is the difference between capital and borrowing. <coughs> बोलो क्या फर्क है, बोलो बच्चों। चलो बच्चे कॉमर्स वाले मुझे फटाफट बताएंगे मुझे कैपिटल और बोरोइंग में क्या डिफरेंस है, देखते हैं किसको कितना नॉलेज है। ओके, अपने लोग नहीं होते, आउटसाइडर होते, पराये लोग होते। <clears throat> और बेटा जी कैपिटल अपनों को होता है, अपने तो अपने होते हैं। महेंद्र बोला sir they are outsiders. Okay, बस इतने डिफरेंस पता है और कुछ नहीं पता आपको दोनों में डिफरेंस। कैपिटल और बोरोइंग में और कुछ नहीं पता आप लोगों को। ठीक है, मुझे पता है कैपिटल ओनर्स का पैसा है। हाँ सिद्धि बोल रहे loan is to be repaid, loan is to be repaid. बहुत सही पॉइंट पकड़े बेटा, बहुत सही पॉइंट पकड़े आप लोग। कैपिटल में इंटरेस्ट देना नहीं पड़ता है, वो अपना होता है। इशिता बहुत सही पॉइंट बता बेटा, वो ये भी पॉइंट अच्छा है। प्रफुल्ल ने बोला सर कंट्रोल नहीं गेन कर सकते, बहुत सही पॉइंट पकड़ा बेटा जी आपने। कैपिटल को पे बैक नहीं करना पड़ता है, ओके, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है बच्चे, बहुत सही पॉइंट बता, बहुत सही पॉइंट बता रहे। चलो के बाद अच्छे समझ के लेते हैं difference between capital and borrowing. चलो <coughs> चलो एक छोटा एग्जांपल, अभी ये एग्जांपल लिखते हैं बच्चों में। क्या होता था, रतन टाटा और बैंक। <coughs> ओके, यहां पे खड़े रतन टाटा और यहां पे बैंक है, यस, दोनों ना आपस में झगड़ा कर रहे हैं। बैंक बोलते बैंक मैं बैंक को मैंने 200 करोड़ दिए, मैं ओनर हूं। रतन टाटा बोलते भाई साहब मैंने 100 करोड़ दिए, मैं ओनर हूं। दोनों झगड़ा करें। अब आपको फैसला करना है दोनों में क्या डिफरेंस है। अब देखो अब आप रतन टाटा साहब को बोलेंगे, टाटा साहब आप ओनर हो। वो पूछता अगर मैं ओनर हूं तो मेरे फीचर क्या है, मेरे फीचर क्या है, हम उनको समझाएंगे। टाटा जी अगर आप ओनर हो, आपने जो पैसा बिजनेस में इन्वेस्ट किया है, बिजनेस उसे बोलेगा कैपिटल। क्या बोलेगा? कैपिटल। उस कैपिटल पे, उस कैपिटल पे आपको कुछ रिटर्न मिलेगा। बोलते क्या मिलेगा? देखो सर जी, आपने पैसा इन्वेस्ट क्यों किया है? ओनर्स के हैसियत से, तो आपको बिजनेस से क्या अपेक्षा है? तो टाटा जी बोलेंगे मेरी इतनी अपेक्षा है, मेरा जो बिजनेस है वो प्रॉफिट में चलना चाहिए। यस, तो बिजनेस रतन टाटा जी को मतलब ओनर को क्या देगा? प्रॉफिट देगा। क्या देगा बेटा जी? प्रॉफिट देगा। यस, बैंक बोलते हैं मैंने भी पैसा इन्वेस्ट किया है, हम बैंक को बोलेंगे बैंक आपने पैसा इन्वेस्ट किया है पर आप हमारे अपने लोग नहीं हो, आप आउटसाइडर हो। बिजनेस के डिसीजन मेकिंग में ओनर इन्वॉल्व होता है, बट आउटसाइडर बोरोइंग बिजनेस के डिसीजन मेकिंग में इन्वॉल्व नहीं होते। ओके बेटा जी, बिजनेस डिसीजन मेकिंग बेटा बैंक मतलब और इन्वॉल्व नहीं होते। तो बैंक अगर इन्वॉल्व नहीं होता है तो बैंक को हम लोग क्या देंगे? इंटरेस्ट देंगे। बात समझना, बिजनेस में ओनर ने जो पैसा इन्वेस्ट किया कैपिटल, उसके बिहाफ पे हम ओनर्स को क्या देंगे? प्रॉफिट का पैसा देंगे। बट बेटा जी बैंक जो आउटसाइडर है उन्हें हम लोग क्या देंगे? बैंक जो आउटसाइडर है उन्हें हम लोग क्या देंगे बच्चा लोग? बैंक को हम लोग क्या देंगे? बैंक को हम लोग देंगे इंटरेस्ट देंगे। ओके, पहला फर्क है। नेक्स्ट फर्क, ओनर बिजनेस के स्टार्टिंग से लेकर एंड तक ओनर रहता है। बिजनेस के स्टार्टिंग से लेकर एंड तक ओनर रहता है, पराये लोग आते रहते या जाते रहते। यस, तो ओनर अगर हमेशा रहेगा तो ओनर का पैसा क्या होता है? परमानेंट होता है। तो capital is the permanent money, capital is the permanent money, and and borrowing is the temporary money. Capital का पैसा वापिस देने की जरूरत नहीं पड़ती है, बैंक बोरोइंग का पैसा वापिस देना पड़ता है। क्या बात करें सर? सब मतलब अगर मैंने बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट किया एज ओनर, मेरा पैसा मुझे वापस नहीं मिलेगा कभी भी। अरे मिलेगा ना, पर कब मिलेगा? जब आप बिजनेस बंद करोगे। जब बिजनेस बंद करोगे तभी ओनर्स को कैपिटल का पैसा वापस मिलता है। बट भाई साहब बैंक को बोरोइंग को पैसा कुछ सालों के बाद वापस करना पड़ता है।
एक मेरा सवाल, एक मेरा सवाल है, ओनर्स को पैसे के वापस करते नहीं है, राइट ना बेटा, वापस करते नहीं है। बेटा मुझे बताओ, तो ओनर्स को कुछ नहीं मिलता है क्या? <coughs> ओनर्स को कुछ नहीं मिलता है? बेटा मेरा पहला एक सवाल है, क्या ओनर कैपिटल का पैसा विड्रॉ कर सकता है क्या? क्या ओनर कैपिटल का पैसा, मान रतन टाटा जी ने जो 100 करोड़ इन्वेस्ट किए, जो कैपिटल इन्वेस्ट किए, क्या टाटा जी वो 100 करोड़ का पैसा वापस ले सकते क्या? बोलो यस और नो। ओके, बच्चे बोल रहे सर ओनर्स को क्या मिलेगा? प्रॉफिट मिलेगा। ओनर्स को क्या मिलेगा? डिविडेंड मिलेगा। बेटा मैं क्या पूछ रहा हूं आपसे, बात समझ रहा, प्रॉफिट तो ठीक है, प्रॉफिट 100 करोड़ इन्वेस्ट किए थे, उसके ऊपर जो 1 करोड़ 2 करोड़ एक्स्ट्रा मिलेगा ना, वो प्रॉफिट तो आपको मिलेगा, बट कैपिटल का पैसा निकाल सकते हो क्या? तो सवाल यह है, कैपिटल का पैसा आप निकाल नहीं सकते। और अगर मान लो रतन टाटा जी ने 100 करोड़ के कैपिटल में से 5 करोड़ उनकी इच्छा, मेरे को ना 20 साल घूमने को जाना, बहुत हो गया काम किया, मैं घूमने को जाना है, में गए, गले में हाथ डाला, ऐसे 5 करोड़ निकाले, 5 करोड़ निकाले, बोले मैं चला घूमने के, मेरा आज बिजनेस है। अरे नहीं चलता साहब, आपका भले बिजनेस है, पर आप बिजनेस का पैसा ऐसे वापस नहीं सकते। अगर आपने कैपिटल का पैसा वापस निकाला, उसे हम क्या लेंगे? ड्राइंग। क्या बोलेंगे? ड्रॉइंग। आपने आपका कैपिटल का पैसा ड्रॉ किया, सर क्या फर्क पड़ता है उसे ड्रॉइंग? आज समझना, ओनर जब कैपिटल में से 5 करोड़ निकालता तो बिजनेस बोलेगा ओनर को, ओनर अभी तू 5 करोड़ ले रहा है, बट इसको वापस करना पड़ेगा। ये तरीका होगी, उधारी होगी, हम उससे क्या बोलेंगे? ड्राइंग बोलेंगे। ड्राइंग का मतलब क्या है? ओनर ने 5 करोड़ निकाले बट उसको उड़ा नहीं सकता, उसको वापस लौटाने पड़ेंगे। इसका मतलब जो ड्राइंग को क्या बता रहा है साहब, को पैसा वापस करना पड़ेगा। इसका मतलब ओनर्स का पैसा हमेशा एंड मेंटेन रहता है, बच्चों ओनर्स का पैसा हमेशा एंड तक मेंटेन रहता है। समझ में आ रहा है क्या? यस और नो? बैटरी चेंज करो, बैटरी चेंज करो। सॉरी सॉरी सॉरी, एक मिनट, एक मिनट, हाँ।
अभी देखो, अभी देखो, अभी देखो, really sorry, really sorry, really sorry, क्या वो पढ़ाई के फ्लो में मतलब मुझे याद ही नहीं रहा, साउंड का याद नहीं रहा, रियली सॉरी, रियली सॉरी। अभी देखो, अभी साउंड आ रहा है क्या? देखो अभी चेक करो, अभी चेक करो, अभी साउंड आ रहा है क्या? अभी चेक करो, साउंड आ रहा है क्या? लाइक अभी चेक करो, अभी साउंड आ रहा है क्या? अभी क्लियर एकदम, अभी क्लियर एकदम, एकदम बढ़िया, एकदम क्लियर है। Yes yes yes, now everything is clear. चले चले चले, बहुत शानदार, बहुत शानदार, चलो शानदार, ओके, यस यस यस। हाँ, तो कहाँ पे सुना बेटा, कहाँ पे सुना था बेटा जी? क्या सबको ड्राइंग का मतलब समझा बच्चों? ड्राइंग का मतलब समझा क्या? क्या सबको ड्राइंग का मतलब समझा क्या? यस, मैं बता रहा था रतन टाटा जी ने जो 100 करोड़ इन्वेस्ट किए वो कौन है? कैपिटल है। ओके बेटा जी, उन्होंने अगर 5 करोड़ वापिस निकाले, उन्हें 5 करोड़ वापिस निकाले, तो 5 करोड़ को हम लोग क्या बोलेंगे? ड्राइंग बोलेंगे। तो ड्राइंग का मतलब क्या है? ओनर्स को पैसा लौटाना पड़ेगा, ओनर्स को पैसा लौटाना पड़ेगा। अब आप बोलोगे सर जी, सर हमको कैपिटल पता है, ड्राइंग पता है, जो कॉमर्स वाले बच्चे, जो कॉमर्स वाले बच्चे उनको ये सारी बातें पता है। आप बोले सर हमको क्यों बता रहे हो? अब समझना इसका Corporate accounting में इंपैक्ट क्या होता है। अब बेटा अभी जो बात बता, अगले 2 मिनट के लिए जो डिस्कशन करूंगा, हो सकता है कि नॉन कॉमर्स वाले बच्चों के लिए थोड़ा सा तकलीफ होगी, डरने का नहीं है, बिल्कुल भी चिड़चिड़ नहीं करने का, कोई दिक्कत नहीं बेटा जी, बस सुनते जाने का, ये धीरे धीरे बेटा क्लियर होगा बेटा जी। अब मैं ये डिस्कशन करने वाला फॉर कॉमर्स स्टूडेंट का डिस्कशन करने वाला, करने वाला बेटा जी। मान लो बेटा जी, मान लो एक कंपनी की बैलेंस शीट, बेटा एक कंपनी बच्चों बैलेंस शीट है, यस, कंपनी के पास 2000 रुपए का इक्विटी शेयर कैपिटल है, कंपनी के पास 5000 रुपए का प्रीफरेंशियल कैपिटल है, यस बच्चों कंपनी के पास रिजर्व एंड सरप्लस है 1000 का, बच्चों कंपनी के पास इक्विटी शेयर कैपिटल है 2000 का, बच्चों कंपनी के पास प्रीफरेंशियल कैपिटल है 5000 का, यस बच्चों यहां पर रिजर्व एंड सरप्लस, ओके कितना बच्चों 1000 का रिजर्व एंड सरप्लस है, मान लिया आपने। सपोज आपने बेटा कभी ये वर्ड आपने सुना होगा रिडम्पशन, प्रीफरेंस शेयर का रिडम्पशन कहते हैं, मतलब preference share and equity share both are the owners. मैं आगे बताऊंगा, आगे बताऊंगा, चिल मारो, ये सब डिस्कस हम करने वाले, बस एक शॉर्ट में एक पॉइंट बता रहा हूं, शॉर्ट पॉइंट बता रहा हूं। मान लीजिए आप बेटा CS बन गए और आपके कंपनी ने फैसला किया कि हमें हमारे कंपनी के प्रीफरेंस शेयर का रिडम्पशन करना है, मतलब प्रीफरेंस शेयर को उनका पैसा वापस देने का है। तो प्रीफरेंस शेयर कैपिटल 5000 का है, ये 5000 रुपए आपको प्रीफरेंस शेयर होल्डर को वापस करने के।
तो कंपनी एक्ट में एक प्रोविजन है, कंपनी एक्ट में एक प्रोविजन है। कंपनी क्या बोलता है, अगर आप प्रीफरेंस शेयर होल्डर को पांच हजार रुपए वापिस कर रहे हो तो जितना पैसा वापिस कर रहे हो, जितना पैसा आप रिडीम कर रहे हो, उतना ही पैसा आपको वापिस रिस्टोर करना पड़ेगा। उसके लिए आपको एक अकाउंट बनाना पड़ेगा जिसका नाम होता है सीआरआर। सीआरआर मतलब क्या होता है? कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व। क्या है बच्चा लोग? कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व। आपको सीआरआर नाम का एक अकाउंट बनाना पड़ेगा। अच्छा सर, हाँ ऐसा होता है। तो बात समझना, जब भी बेटा हम लोग रिडम्पशन ऑफ प्रीफरेंस शेयर पढ़ते हैं, बच्चे कंफ्यूज होते हैं, अरे सर सीआरआर क्यों बना रहे, जरूरत क्या है सर? कंपनी का कंपनी का पैसा है, कंपनी ने प्रीफरेंस शेयर होल्डर को पांच हजार वापिस के, सर चुपचाप पांच हजार सर वापिस करो ना, सर ये सीआरआर क्यों बनाते? अब लॉजिक यहां पे छुपा है। मैंने क्या बताया था, जब भी कोई एंटिटी ओनर से पैसा लेते तो वो कैपिटल होता है बेटा जी, वो कैपिटल होता है। तो बच्चों हमारा अकाउंट्स क्या बोलता है, ओनर ने एक बार पैसा डाला तो डाला, उसे वापिस विड्रॉ कर नहीं सकते। तो उसी तरीके से प्रीफरेंस शेयर ने एक बार पैसा डाला तो डाला, उसे वापिस वो निकाल नहीं सकते। अब इस केस में प्रीफरेंस शेयर वापिस निकाल नहीं रहे पैसा, कंपनी खुद होके उन्हें पैसा वापिस करे। बट अगर कंपनी मतलब एंटिटी मतलब बिजनेस अगर ओनर्स को पैसा खुद होके वापिस कर रहा है, मुझे बताओ, मुझे बताओ, अगर टाटा ग्रुप रतन टाटा को बोलता है, टाटा जी, बोलता है रतन टाटा जी हमें आपका पैसा नहीं चाहिए, ये आपके सौ करोड़ है, ले लो, ऐश करो, आपके सौ करोड़ वापिस कर दिया हम लोगों ने। मुझे बताओ, कोई भी बिजनेस इतना हक से ओनर्स को पैसा वापस कब कर पाएगा? जब बिजनेस के पास खुद की कुछ औकात होगी, बिजनेस के पास अगर खुद का कुछ प्रॉफिट होगा। मान लो आपके बिजनेस ने बहुत सारा प्रॉफिट कमा के रखा है, <coughs> मान लो आपके बिजनेस पर इतना प्रॉफिट हो चुका है कि अभी आपको ओनर्स के पैसे की कुछ भी जरूरत नहीं है, तो आप बिंदास ओनर्स का पैसा वापिस करो, ओनर्स का पैसा वापिस करो, पर जितना पैसा आपने वापिस किया है उतने का एक रिजर्व रखना पड़ता है, क्योंकि आपने कैपिटल को हटाया है, एक्चुअल में कैपिटल हटाना अलाउड नहीं होता है, अभी हमने पढ़ा था। तो जितना आपने कैपिटल हटाया था उतना ही कैपिटल वापिस आपको रिस्टोर करना पड़ता है। जैसे बच्चों नॉर्मल अकाउंटिंग में जो कैपिटल आप हटाते हो उसको क्या बोलते हैं, ड्राइंग बोलते हैं। वैसे यहां पे जो कैपिटल हटाते उसके बदले बेटा आपको सीआरआर करना पड़ता है। एक्चुअल थोड़ा सा दोनों बेटा कंसेप्ट थोड़े से बेटा अलग अलग भी है, बस मैं आपको रिलेट करने की कोशिश कर रहा बेटा जी, समझा क्या बेटा जी? बस मैं बता क्या रहा हूं, आगे जाके ऐसे अकाउंट में बहुत सारे बेटा कंसेप्ट आएंगे जहां पे हम ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, राइट ना। अभी जो मैंने सीआर का पार्ट पढ़ा है, टेंशन मत लीजिए, मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा, समझ में आना चाहिए बेटा जी, राइट ना, समझ में आना चाहिए। इसके ऊपर मैं आगे जब मैं आपको प्रीफरेंशियल पढ़ाऊंगा तो मैं दो घंटा प्रॉपर डिस्कशन करूंगा, प्रीफरेंशियल क्या होता है, रिडम्पशन क्या होता है, सीआर प्रॉपर बताऊंगा। बस मैं बताना क्या चाहता हूं, बस बेसिक बड़े कंसेप्ट हमेशा फॉलो करना है अपने को। मैंने अभी क्या बताया, capital once invested can not be withdrawn. If capital is withdrawn उसको नाम क्या देंगे, ड्राइंग। उसी तरह से प्रीफरेंशियल होल्डर ने पैसा एक बार इन्वेस्ट किया उसे वापस विड्रॉ कर नहीं सकते। अगर उन्होंने विड्रॉ किया या हमने वापस किया तो भी उसे वापस लाकर रखना पड़ेगा। उसका नाम बच्चों क्या आता है, सीआरआर के नाम से रखना पड़ेगा। सीआरआर मतलब क्या है, कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व। जो कैपिटल रिडीम किया, जो कैपिटल वापिस किया, जो कैपिटल चला गया, उसको अगेन ला के रखो, उसका एक रिजर्व बनाओ, उसे बोलते हैं कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व। तो इस तरह से बेटा अगर आपने अकाउंट को देखोगे बच्चों, इस तरह बच्चों अकाउंट को देखो बेटा जी, तो आपको अकाउंट को देखने नजरिया बेटा बदल जाएगा। अपने को समझ चलना बेटा जी, अकाउंट पढ़ना मतलब जर्नल एंट्री पास करना, लेजर बनाना, बैलेंस बनाना, सिर्फ वो अकाउंट नहीं बच्चा लोग, आपको यहाँ पे अकाउंट के एक चीज का बच्चों मीनिंग समझना है। समझ में आ रहा बच्चा लोग? यस। तो आज बेटा हमने दो मेन वर्ड डिस्कस किया बच्चों। क्या डिस्कस किया बच्चों? देखो हमने क्या डिस्कस किया बच्चों, कैपिटल और बिजनेस, क्या सॉरी कैपिटल और इन्वेस्टमेंट, ये दो डिस्कस किए। चलो सब नालायक मुझे बताएंगे क्या कैपिटल और investment are they same? Capital और इन्वेस्टमेंट आर दे सेम? बोलो बच्चों, हाँ या ना? महेंद्र मेरे भाई बायबैक बेटा अलग होता है, महेंद्र मेरे बायबैक बेटा अलग होता है बेटा जी, बायबैक पे हम बाद में आएंगे बेटा, बायबैक पे आएंगे, उसका अलग से चैप्टर है बेटा। रिडम्पशन ऑफ प्रीफरेंशियल अलग कंसेप्ट है, रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर बेटा अलग कंसेप्ट है, बायबैक बेटा अलग कंसेप्ट है, सब बताऊंगा आगे आपको। यस, तो हमने आज हमने सबसे पहले क्या देखा, कैपिटल और इन्वेस्टमेंट ये दोनों सेम नहीं है। आप बताइए कैपिटल बड़ा होता है या इन्वेस्टमेंट बड़ा होता है? बोलो बड़ा कौन होता है? Capital investment. सर जी इन्वेस्टमेंट बड़ा होता है। इन्वेस्ट तो सब लोग करते हैं, इन्वेस्ट तो सब लोग करते हैं, उसमें से जो पैसा ओनर ने इन्वेस्ट किया उसे हम बोलते हैं कैपिटल। जो पैसा ओनर ने इन्वेस्ट किया वो क्या बोलते हैं? कैपिटल। और जो पैसा आउटसाइडर ने इन्वेस्ट किया उसे हम लोग क्या बोलते हैं? बोरोइंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बोरोइंग। तो investment is from businessman point of view and owner and capital and borrowing is from business point of view. मान लीजिए, मान लीजिए, मान लीजिए अगर आपके पापा के पास 10 लाख रुपए, आपके पापा के पास 10 लाख रुपए, मान लीजिए आप CS बन गए, बनने वाले CS बेटा जी, CS बनने के बाद में आपने आपका ऑफिस निकालने का फैसला किया, आपने ऑफिस निकालने का फैसला किया। अभी ध्यान सुनना, मैं बताने जा रहा हूं, ऑफिस निकालना है यार, नए नए CS बने हो, आपके पास बिल्कुल पैसा नहीं है। पापा को बोला पापा एक काम कीजिए, मुझे ऑफिस बनाने का है, आप मुझे काम करो, ऑफिस बनाने के लिए आप मुझे प्लीज आप मुझे 10 लाख रुपए दे दो। अब समझना, दो टाइप के बाप होते हैं, दो टाइप के बाप होते हैं, पप्पा दो टाइप के होते हैं। एक पप्पा अच्छे पप्पा बोलते चल बेटा क्या फर्क पड़ रहा है यार, तेरा पैसा मेरा पैसा दोनों क्या होते हैं? सेम। तेरा पैसा क्या मेरा पैसा क्या, दोनों क्या सेम होते हैं। एक पप्पा क्या बोलेंगे, एक बाप क्या बोलेगा, 10 लाख ले ले ऐश कर, चला घर की बात है, घर की बात है, चला बिजनेस ऑफिस चला। और दूसरे पप्पा बोलेंगे बेटा मैं तुझे 10 लाख दे रहा हूं, मैं तुझे 10 लाख दे रहा हूं, बट हर साल इसके ऊपर 6% इंटरेस्ट देने का, क्योंकि ये 10 लाख में बैंक में रखता था, मुझे इंटरेस्ट मिलता था, नालायक मैं तुझे 10 लाख रुपए अगर दूंगा मेरा इंटरेस्ट जाएगा ना, तो चुपचाप मुझे इंटरेस्ट देने का। अब बोलता पप्पा मुझसे पैसा लोगे, मुझसे ब्याज लोगे, बोलते देख भाई पैसा अपनी जगह पे, रिश्ता अपनी जगह पे, धंधा अपनी जगह पे, रिश्ता अपनी जगह पे। ओके आप समझना बेटा, अगर पप्पा ने गुड फेथ में 10 लाख दिए तो वो आपके बिजनेस के लिए क्या होगा, कैपिटल होगा। और पप्पा बोलते हैं बेटा ये 10 लाख वापिस करने का, साथ में हर साल 6 टक्का ब्याज भी देने का, तो ये आपके लिए क्या हो गया, बोरिंग हो गया। बंदा वही है, बंदा वही है, बिजनेसमैन वही, आपके पप्पा बिजनेसमैन है, बट बिजनेसमैन जब पैसा इन्वेस्ट करता है तो बिजनेसमैन ओनर के हैसियत से अगर इन्वेस्ट करता है तो उसे बोलते हैं कैपिटल, और बिजनेसमैन अगर आउटसाइडर के हैसियत से इन्वेस्ट करता है तो उसे हम लोग बोलते हैं बोरोइंग बोलते हैं। समझा क्या नालायक, यस और नो? बट ये कैपिटल और बोरोइंग ये नाम कौन देगा, बिजनेसमैन देगा नहीं, ये कौन देगा, बिजनेस नाम देगा। छेपा क्या, बोलो हाँ या ना।
Yes yes yes, bank के बिजनेस पप्पा। <laughs> चलिए, सबको ये झेपा के नालायक, सबको झेपा के नालायक। यस, इतना क्लियर कंसेप्ट बेटा अपने को, इतना क्लियर अपने कंसेप्ट। यस, चलो टाइम कितना हो गया रे, एक पाँच हो गया टाइम, एक पाँच हो गया टाइम बेटा जी, इसी में टाइम चला गया अपना। चलो एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, बाकी बेटा कल पढ़ाओ चलेगा बेटा जी। और बेटा आज बेटा अगर आज बेटा जो कंसेप्ट बेटा पढ़ा है राइट ना, कंसेप्ट बेटा पढ़ा है राइट ना, अगर बेटा जी देखो ज्यादा मैंने पढ़ाया नहीं राइट ना, ओके, फिर बेटा अगर आपको अच्छा लगा हो बेटा जी एक मस्त बेटा जी लाइट हो को अच्छा लगता है बेटा जी, एक लाइट होके अगर अच्छा लगा हो बेटा जी ओके, एक बेटा लाइट होके ओके, और बाकी बेटा पाठ हम कल पढ़ेंगे, तो कल हम लोग और नई नई बेटा कंसेप्ट लेके आएंगे, नए कंसेप्ट लेके आएंगे। अब सुनना लायक, अब बेटा देखो कल का लेक्चर शुरू करने से पहले आज मैं आपको टास्क आपको दूंगा, आज मैं टास्क आपको दूंगा, छोटा टास्क चलेगा, छोटा टास्क चलेगा बेटा। एक काम करो बेटा, एक काम करो, मैं छोटा टास्क आपको दे रहा हूं, आप एक काम करेंगे, कल आप मुझे बताएंगे गुड्स क्या होता है, कल आप मुझे बताएंगे गुड्स क्या होता है, और मैं कुछ एग्जाम्पल दूंगा, आप बताएंगे इनमें से कौन कौन गुड्स है। अब एग्जाम्पल लिख लो बच्चों, एग्जाम्पल लिख लो बच्चों, एग्जाम्पल लिख लो ओके। आप बताएं इनमें से कौन कौन गुड्स है, देखते कितने लोग सही दिमाग लगाते। मटेरियल लिखो एग्जाम्पल, प्लास्टिक, उसके बाद फोन कॉल, उसके बाद सीमेंट, उसके बाद में बिल्डिंग, उसके बाद में Students, उसके बाद में टीचिंग, उसके बाद में कैलकुलेटर, कैलकुलेटर, उसके बाद में कैमरा, और लास्ट का बच्चों <coughs> एग्जाम्पल है मशीन। ये 10 एग्जाम्पल लिखिए और आप मुझे कल बताएंगे कि ये 10 में से बेटा मुझे बताएंगे इनमें से गुड्स कौन कौन है। आप बताएंगे इनमें से गुड्स कौन कौन है, कौन गुड्स है और कौन गुड्स नहीं है। <laughs> भूख भी लग रही है, भूख भी लग रही है नालायक। अविशा बेटा प्रीफरेंशियल कैपिटल में आते हैं, बोरिंग में सब मैं आगे बताऊंगा, आगे बताऊंगा बेटा जी, अविशा सब बताऊंगा बेटा, एक दिन में सब बता नहीं सकते, एकदम आराम आराम से सब चीज पढ़ेंगे बेटा जी। ये दस नाम लिखे क्या, देखते कौन सही जवाब देता बेटा जी, और जिसके भी ये सारे के सारे बेटा सही जवाब निकलेंगे, जवाब निकलेंगे उसको कल छोटा सा प्राइज मेरी तरफ से, छोटा प्राइज मेरी तरफ से। ए अभी आंसर देने का लो नालायक, अभी आंसर देने का नहीं, कल देने का आंसर, कल आंसर देने का ओके।
चलो बेटा जी, जिसका भी सही बेटा जवाब आएगा कल उसको दो सौ रुपए का कैश प्राइस इमीडिएटली, इमीडिएटली बेटा जी देखिए, इमीडिएटली बच्चों देखो, पेटीएम उसे ट्रांसफर, इमीडिएटली पेटीएम ट्रांसफर, कल देखिए सही जवाब है जिसके कल दो सौ ट्रांसफर। ओके, देखते कितने लालची लोग इतने सही करके आते हैं। चल नालायक, आज के लिए यहीं पर रुकते, tata bye bye, tata bye bye. बाकी हम कल पढ़, बाकी हम कल पढ़ेंगे, बाकी हम कल पढ़ते, टाटा बाय बाय। <laughs> अबे आईफोन नहीं रे, आईफोन नहीं नालायक, गरीब आदमी, गरीब आदमी हूं मैं, गरीब आदमी हूं। अरे सबका नहीं निकला, पैसा बचेगा ना मेरा बेटा, पैसा बचेगा मेरा, कोई दिक्कत नहीं, पैसा बचेगा मेरा। अरे आईपैड नहीं रे, क्यों गरीब के मजे ले रहे हो, गरीब के मजे ले रहे हो। चलो बाय बाय, भागो तुम। आईफोन आईपैड किस किसी पीछे पर तुम वाट लगा दोगे मेरी। लेक्चर बंद करना ही समझदार, लेक्चर बंद करने में।